नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित और स्वागत है आपका its sumit kumar की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, मार्केट में यूट्यूब पे, गूगल पे सब दूर खबर फैली हुई है कि टाटा अपनी गाड़ियों का सीएनजी वेरिएंट बहुत जल्द लॉन्च करने वाला है। कितनी इस बात में सच्चाई है वो आपको इस वीडियो में मालूम पड़ने वाला है। साथ ही साथ अगर tiago, tigor जैसी गाड़ियों का अगर सीएनजी वेरिएंट आता है तो उससे आपको क्या-क्या फ़ायदा, क्या उसकी प्राइजेस वगैरह रहने वाली है, लगभग सारी चीज़ें जो अभी तक अवेलेबल है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो दोस्तों, सबसे पहले तो बात कर ले कि भाई ये खबर सच है या नहीं। तो बिना किसी वाद विवाद के आपको एक चीज़ बताता हूँ कि टाटा की तरफ से कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट अभी तक Tata Tiago, Altroz, Tigor CNG के बारे में देखने को नहीं मिली है। लेकिन टाटा के किसी उच्च अधिकारी ने किसी इंटरव्यू में बोल दिया था कि टाटा बहुत जल्द ही अपनी जो कार्स हैं उनका सीएनजी वेरिएंट भी मार्केट में लॉन्च करने वाला है। सो उनके बयान देने के बाद tiago, tigor एंड अल्ट्रोज का सीएनजी वेरिएंट मार्केट में जल्दी ही आने वाला है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। अब ये अनुमान भी भाई मार्केट में अभी तक तीन प्रकार के देखे गए हैं। एक तो अनुमान ये है कि जल्दी से जल्दी ये लॉकडाउन, कोविड वाले सिचुएशन एक दो महीने में जैसे ही जाती है तो आपको सीएनजी गाड़ियां जो है अवेलेबल हो जाएगी। दूसरा अनुमान कि 2021 के लास्ट नवंबर, दिसंबर, सितंबर के आसपास आपको जो सीएनजी गाड़ियां हैं वो टाटा की तरफ से देखने को मिलेंगी। और तीसरा अनुमान ये है कि भाई फाइनेंशियल ईयर 2022 में आपको टाटा की तरफ से सीएनजी गाड़ियां देखने को मिलेंगी। अब भाई कौन सा अनुमान सही है ये मुझे भी नहीं पता और किसी को नहीं पता, सब अपना अपना अंदाज़ा लगा रहे हैं। सो मैं तो यही बोलूँगा कि आप सीएनजी का इंतज़ार फ़िलहाल करना छोड़िए। क्यों? क्योंकि देखिए tiago, tigor एंड अल्ट्रोज तीनों ही गाड़ियों में आपको 1.2 लीटर का 3 सिलेंडर सेम इंजन मिलता है, बस उनकी जो ट्यूनिंग है वो ऊपर नीचे करके पावर फिगर जो है ऊपर नीचे कर दिए गए हैं। अब अल्ट्रोज एंड tigor का तो मुझे नहीं पता, लेकिन tiago के मैंने यूट्यूब पर ऐसे बहुत सारे रिव्यूज़ देखे हैं कि सीएनजी में गाड़ी को कई ऑनर्स ने चलाया है, काफ़ी लंबे समय तक चलाया है और उसका रिज़ल्ट काफ़ी अच्छा रहा है। tiago cng में काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रही है एंड बाहर की बात कुछ और रहती है, कंपनी फिटेड की बात और कुछ रहती है, लेकिन जो प्राइजेस हैं जो देखने को मिल रही हैं वो आपको बढ़ी हुई ही देखने को मिल रही है नॉर्मल पेट्रोल वेरिएंट के आधार पे। एंड रिसेंटली आए दिन आ, आप देख रहे होंगे कि जो tiago, tigor एंड अल्ट्रोज इनकी जो प्राइस है, टाटा अपनी कार्स की लगभग सभी कार की प्राइस जो है कभी एक परसेंट, दो परसेंट, पाँच परसेंट बढ़ा रहा है। भाई न्यूज़ देखने में आ रही है, ऐसा मैं नहीं बोल रहा, आप चाहे तो गूगल पर चेक कर सकते हैं।
आपको पता इस बात का चल जाएगा। एंड उस एक्चुअल बढ़ी हुई प्राइस क्या मतलब आपको पचास हज़ार रुपये उसमें भी एक्चुअली पचास से साठ हज़ार रुपये ज़्यादा देना पड़ेगा, तब जाके आपको company fitted सीएनजी देखने को मिलेगी। एंड प्योर सीएनजी तो वो रहने वाली नहीं है ऑब्वियसली कि आपकी गाड़ी सीएनजी ही सीएनजी पे चले, उसमें आपको जो पेट्रोल है और सीएनजी है दोनों एक हाइब्रिड सा कॉम्बिनेशन टाटा की तरफ से देखने को मिलेगा। एंड जब आप गाड़ी को सीएनजी पर शिफ्ट करेंगे तब आपको जो इंजन की ट्यूनिंग है वो थोड़ी अलग सी देखने को मिलेंगी, जो पावर है वो डाउन हो जाएगा। और जब आप गाड़ी को पेट्रोल पर शिफ्ट करेंगे तब आपको जो पावर है वो थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिल जाएगी। अब मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि जो MILEAGE है, कोई भी मारुति की गाड़ी ले लें या कोई भी गाड़ी जो सीएनजी में चल रही हो, काफ़ी सारी मार्केट में होंगी आठ दस गाड़ियाँ हैचबैक, वो उन गाड़ियों का जो MILEAGE है वो तीस के आसपास देखने को मिल जाता है। एंड tiago वगैरह में, tigor में भी पहले एक इको मोड करके फीचर आया करता था जो कि आजकल टाटा ने हटा दिया। उसको हटाने के पीछे का कारण ही ये था कि कहीं ना कहीं जो इको मोड है उसे हटा के tiago को पावर सेंट्रिक बनाए एंड फिर जाकर के जो सीएनजी वेरिएंट है वो उसे लॉन्च करे, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि भाई tata tiago थर्टी के आसपास का MILEAGE सीएनजी के साथ भी डिलीवर कर पाएगी, क्योंकि ये इंजन भाई खाते पीते घर से है, तो इसीलिए मुझे नहीं लगता कि ये पावर डिलीवर कर पाएगी। एंड पचास हज़ार रुपये देने के बावजूद आपको कहीं ना कहीं ऐसी भी खबरें सुनने में आ रही है कि आपको आपकी स्टेपनी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा या फिर आपके बूट के साथ। और अगर अल्ट्रोज़ एंड tigor में देखा जाए तो थोड़ा सा बड़ा आपको tiago के मुकाबले बूट स्पेस देखने को मिल जाता है, लेकिन भाई tiago में काफ़ी कम 242 लीटर के अराउंड कुछ बूट स्पेस है। एंड उसमें भी स्टेपनी हटा करके आप पीछे बूट में सिलेंडर लगा देंगे तो क्या ही बूट स्पेस बचेगा। सो गाइस फिलहाल की डेट में जो बढ़े हुए प्राइस हैं, जो चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ है, हालांकि स्टेपनी की जगह आपको टाटा जो है एक पंचर किट वगैरह जैसा कुछ दे दे देगा, ये चीज़ भी देखने को आ रही है, जो जहाँ जिससे कि आप इंस्टेंटली टायर इन्फ्लेटर वगैरह भी उसमें इंक्लूडेड रहेगा, आप अपने टायर के पंचर को सुधार सकते हैं, जो स्टेपनी का ही काम एक तरीके से करेगा। लेकिन भाई स्टेपनी और टायर इन्फ्लेटर उसकी जो प्राइस में मतलब कि आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं कॉस्ट कटिंग जो है वो देखने को मिल रही है। Stepney is a better option, क्योंकि किसी से बना किसी से नहीं बना वो बहुत अलग सी चीज़ होती है। एंड जो स्टेपनी है वो आज की डेट में काफ़ी ज़्यादा कॉमन है लगाना निकालना, सो ये चीज़ मुझे थोड़ी सी ईजी लग रही है। सो ओवरऑल कंक्लूजन ये है कि भाई केवल हवा फैलाई गई है कि tiago cng आने वाली है, किसी को भी अभी कंफर्म नहीं है कि Tiago, Tigor, Altroz CNG Tata कब तक लॉन्च करेगा। मार्केट में अगर टाटा ने ऐसा कुछ कर दिया तो भाई काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ हो जाएगी। एंड एक फैक्ट आपको बताता हूँ कि अल्ट्रोज़ एक अकेली ऐसी गाड़ी हो जाएगी जो कि आपको सीएनजी, डीजल एंड पेट्रोल तीनों ही ऑप्शन में देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी ज़्यादा wide range of variety provide करेगी। साथ ही साथ उसमें एक जो रिदम पैक आता है वो भाई मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा कमाल का लगता है।
बाकी भाई इतना ही था इस वाली वीडियो में, एंड आपके ऊपर है, मतलब कि आप चाहें तो tiago cng का वेट कर सकते हैं या आप चाहें तो नॉर्मल रेगुलर पेट्रोल वेरिएंट भी ले सकते हैं। मेरे हिसाब से जो नॉर्मल पेट्रोल वेरिएंट आ रहा है वो ठीक है। अगर आप चाहें तो आप सीएनजी का भी वेट कर सकते हैं, आपको कौन ही रोक सकता है। बाकी आप बताएं कमेंट में कि आप क्या चाहते हैं एंड सीएनजी कब तक आ जाएगी, आपको क्या लगता है एंड दोनों में से कौन सा सही ऑप्शन रहेगा ये आप बताएं। ये पूरा डिसीजन मैं आप लोगों के ऊपर सोचता हूँ, छोड़ता हूँ। बाकी अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना आप सभी को पता होगा। मिलता हूँ मैं जल्द आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।